नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पे आप लोगों का फिर से स्वागत है। दोस्तों, हमने पिछली कक्षा में बात करी थी National Education Policy 2020, NEP 2020 के बारे में। इससे पहले हमने बात करी थी स्कूल एजुकेशन की, आज हम बात करेंगे हायर एजुकेशन की, यानी कि भारत में जो उच्च शिक्षा है उसके लिए जो नई शिक्षा नीति आई है उसमें क्या-क्या संशोधन किए गए हैं। तो सबसे पहले हम जानने की कोशिश करेंगे कि जैसे इससे पहले हमने बात करी थी कि ये तो हो गई स्कूलिंग, स्कूल एजुकेशन हो गई। ट्वेल्थ के बाद में आप आते हो कॉलेज के अंदर। कॉलेज के अंदर four year multi disciplinary bachelor degree होगी। पहले क्या होता था, आपको तीन साल के अंदर ग्रेजुएट कर दिया जाता था, लेकिन अब क्या होगा, यदि आपने एक साल का, एक साल यदि कॉलेज में आप गए हो और आपने फिर कॉलेज ड्रॉप कर दी, उसके बाद में क्या मिलेगा आपको, सर्टिफिकेट मिलेगा। पहले तो क्या हो रहता था, उस डिग्री की कोई वैल्यू नहीं रहती थी, लेकिन अब क्या कर दिया गवर्नमेंट ने कि उसकी वैल्यू रहेगी। यदि आप एक साल भी कॉलेज के अंदर इंटर कर गए हो, पढ़ के आए हो, तो उसका सर्टिफिकेट मिलेगा। हो सकता है आपने दो साल की जो है कॉलेज करी हो तो आपको डिप्लोमा मिल जाएगा। ऐसे नहीं कि आपकी जो सालें हैं वो बर्बाद हो जाएंगी, आपकी कोई भी जो साल है वो बर्बाद अब की बार नहीं होगी। यदि आप तीन साल कॉलेज के अंदर गए हो तो बैचलर डिग्री जो है वो आपको मिल जाएगी। वहीं पे यदि आप चार साल जाते हो तो मल्टी डिसिप्लिनरी जो डिग्री है वो आपको मिलेगी। मल्टी डिसिप्लिनरी जो डिग्री होती है वो क्या होती है, तो दोस्तों इसके अंदर जैसे पहले, अ, हम एजुकेशन के अंदर जैसे पहले पढ़ाने के लिए बीएड की डिग्री चाहिए होती थी, पहले तीन साल की होती थी, अब इसको कर दिया चार साल की। तो कोई भी बहुविषय की इसको हिंदी में बोलते हैं, यानी कि एक से ज़्यादा विषयों में यदि हम किसी प्रकार की डिग्री प्राप्त करना चाहते हैं तो वो होगी अब चार साल की। इसके बाद में हम बात करें दोस्तों, एम फिल जो है उसको हटा दिया गया है। अब वो जो है मास्टर इन फिलोसॉफी वो है, उसको हटा के ये किसी भी काम की नहीं रहेगी। पहले, अ, एम फिल और जो पी एच डी होती थी वो साथ साथ होती थी, लेकिन जो है अब एम फिल नहीं होगी। यदि हम बात करें हमारी NEP 2020 में जो मेन कीवर्ड्स हैं और किन के ऊपर फोकस किया गया है, तो जी ई आर ग्रोस जो, उम, इनरोलमेंट रेशियो होता है वो 2018 के अकॉर्डिंग 26.3% है। उसका टारगेट रखा गया है 2030 तक 50% करना। यानी कि इनरोलमेंट से तात्पर्य ये है कि कॉलेजों के अंदर बच्चे कितने का आ रहे हैं। तो 2018 में 100 में से 26 बच्चे ही जो है हायर एजुकेशन में आ रहे थे, लेकिन गवर्नमेंट ये बोल रही है कि 2030 तक हम इसको टारगेट कर रहे हैं कि कम से कम 100 में से 50 बच्चे जो हैं हायर एजुकेशन के अंदर आएँ। वहीं पे बात करें पब्लिक और प्राइवेट यूनिवर्सिटी जो है उनकी फ़ीस जो है वो फिक्स होगी। ऐसे नहीं हो कि भाई प्राइवेट यूनिवर्सिटी और कॉलेज की फ़ीस अलग है और यहाँ पे पहले तो अलग-अलग उनकी फ़ीस होती थी, लेकिन अब जो है वो सिस्टम हट गया है और अब जो फीस है प्राइवेट में जाओ चाहे पब्लिक में जाओ चाहे गवर्नमेंट में जाओ, उनकी जो फ़ी है वो फिक्स्ड रहेगी अब की बार। वहीं पे बात करें फॉरेन जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं उनको अलाउ कर दिया गया है कि वो भारत में आकर अपना जो सेटअप है, अपना जो कैंपस है वो खोल सकते हैं। तो ये भी एक अच्छी चीज़ है कि फॉरेन की जितनी भी यूनिवर्सिटी है वो भारत में आ सकती हैं। वहीं पे रेगुलेशन, अब की बार जो हायर एजुकेशन है उसको थोड़ा सा जो लागू करने का जो एक प्रोसेस होता है उसको बोला गया है लाइट बट टाइट, यानी कि एजुकेशन की जो क्वालिटी है उसके ऊपर फोकस किया जाएगा और अच्छी गुणवत्ता की जो शिक्षा है वो अब की बार भारत में दी जाएगी। ये जो है NEP 2020 का जो है मोटो है। वहीं पे ओपन डिस्टेंस लर्निंग, यानी कि जैसे इग्नू है, कोटा ओपन यूनिवर्सिटीज़ हैं, उसके अकॉर्डिंग ही अब जो है घर बैठे भी आप क्या कर सकते हो, किसी भी प्रकार का डिप्लोमा, डिग्री या मल्टी डिसिप्लिनरी जो डिग्री होती हैं वो भी आप घर बैठे ले सकते हो। आपको रेगुलर जो है कॉलेज और जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनमें जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप जैसे विभिन्न ओपन यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उनसे आप डिप्लोमा ले सकते हो। वहीं पे एक शब्द और आया है मेरू, मल्टी डिसिप्लिनरी एजुकेशन रिसर्च और यूनिवर्सिटीज़, यानी कि अब पब्लिक सेक्टर या प्राइवेट सेक्टर में जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ ओपन होंगी उसके अंदर जो लर्निंग होगी वो आईआईटी और आईआईएम की तरह होगी, मल्टी डिसिप्लिनरी होगी, यानी कि वहाँ पे आपको जो शिक्षा दी जाएगी वो बहुविषयक होगी, यानी कि कई विषयों के अंदर दी जाएगी। जैसे गवर्नमेंट ये बोल रही है कि अब की बार जो है हमारे एजुकेशन सिस्टम को, कौन से को, उच्च शिक्षा तंत्र को ऐसा विकसित किया जाएगा जैसे हमारे प्राचीन समय में था, जैसे तक्षशिला, नालंदा, कन्नौज, काशी, वहाँ पे जिस प्रकार का यानी कि एजुकेशन सिस्टम था उसको सेम वैसे ही डेवलप करना है। गवर्नमेंट ये भी बोल रही है कि हमें ऐसा ही नहीं है कि एक बच्चे को एक फील्ड में ही उतारना है, उसका जो है होलिस्टिक डेवलपमेंट जो है वो करना है, यानी कि हर तरीके से बच्चे का डेवलपमेंट करना ज़रूरी है। तो उसको प्यार, ठीक है, ध्यान, योग, चिंतन, उनके बारे में भी बताना ज़रूरी है। अब बात करते हैं इंस्टीट्यूशन जो ऑर्गेनाइजेशन है वो किस प्रकार से सेटअप होगा इंडिया में अकॉर्डिंग टू NEP 2020 के अकॉर्डिंग। हायर एजुकेशन कमीशन बनेगा, इसको हेड करेंगे हमारे प्राइम मिनिस्टर, ठीक है, यानी कि एमएचआरडी हटेगी और उसकी जगह आएगा हायर एजुकेशन कमीशन, ठीक है, तो इसको बोलेंगे HECI, ठीक है। इसके अंडर में मोस्ट ऑफ चार जो हैं वो ऑर्गेनाइजेशन या इंस्टीट्यूशन काम करेंगे। कौन कौन से? N H E R C, NAAC, H E G C, G E C, ठीक है।
N H E R C का क्या मीन्स है? तो national higher education regulatory council होगी। इसका मुख्य काम जो होगा वो होगा जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है, इंस्टीट्यूशन है, उनको रेगुलेट करना। जैसे टीचर एजुकेशन है, मेडिकल एजुकेशन है, लीगल एजुकेशन है, हायर एजुकेशन है, इनको रेगुलेट करने का जो काम है वो कौन करेगा? एन एच ई आर सी, ठीक है। इसके बाद में हम बात करेंगे एन ए सी की। पहले ये काम जो था वो यू जी सी करती थी, दोनों काम कौन से, ग्रांट का और एक्रेडिटेशन का, यानी कि मान्यता और अनुदान देने का काम कौन करता था? पहले यूजीसी करती थी। अब इन दोनों को अलग-अलग डिवाइड कर दिया है। नेक का काम क्या रहेगा? एक्रेडिटेशन करना ही, यानी कि मेटा एक्रेडिटिंग बॉडी है ये इसका, यानी कि ये जो है जितनी भी यूनिवर्सिटीज कॉलेज रहेंगी उनको मान्यता देने का काम कौन करेगी? एन ए की, एन ए सी, ठीक है। इसके बाद में एन ई जी सी, इसका फुल फॉर्म क्या है? हायर एजुकेशन ग्रांट काउंसिल, यानी कि ये क्या करेगी अब? ग्रांट प्रदान करेगी किनको? यूनिवर्सिटीज और कॉलेजेस को, ठीक है। जैसे ग्रांट का मीन्स हो गया फंडिंग देगी उनको, कौन कौन से? एन ई टी ई यानी कि नेशनल काउंसिल टीचर एजुकेशन को, ए आई सी टी ई यानी कि all India council of technical education को, यूजीसी कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ को, उनको जितने भी यानी फंड, फंडिंग की ज़रूरत पड़ेगी तो वो कौन प्रोवाइड करवाएगा? एच ई जी सी। इसके बाद में हम बात करेंगे जी ई सी की, तो जनरल एजुकेशन काउंसिल रहेगा इसका फुल फॉर्म। वहीं पे इसका जो काम रहेगा वो एक तो प्रोफेशनल जितनी भी डिग्री वगैरह, उम, प्रोवाइड करवाने का काम है वो करेगा जी ई सी। इसके अंडर में national higher education qualification framework, ये जो है ये बॉडी यानी कि करिकुलम तैयार करना, फ्रेमवर्क जो बनाना, वो काम कौन करेगा? जीईसी, ठीक है। इसके अंडर में पीएसएसबी यानी कि प्रोफेशनल सिटिंग जो बॉडी है जैसे वेटनरी, एग्रीकल्चर, वोकेशनल जो है एजुकेशन, उसका काम करेगा पीएसएसबी। ये किसके अंडर में आएंगे? जीईसी के। इसके बाद में हम बात करें दोस्तों एनटीए। एनटीए को मुख्यतः काम दिया गया है जितने भी एंट्रेंस एग्जाम होंगे कॉलेज के, जेई के और नीट के, उनको कंडक्ट करवाने का काम कौन करेगा? एनटीए, ठीक है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। इसका क्या काम रहेगा? ये एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट करवाएगी जेई मेंस के, कॉलेज के और नीट के। तो दोस्तों ये हमारी NEP 2020 यहाँ पे हायर एजुकेशन के रेफरेंस में कंप्लीट हुई। इससे संबंधित यदि आपको किसी भी प्रकार की कोई समस्या है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप बता सकते हो। इसके बाद में दोस्तों हायर एजुकेशन जो है इसके ऊपर फोकस किया गया है कि क्वालिटी के ऊपर एक जो रेगुलेशन होगा, जो की पॉइंट है मेन मेन ये देख लेना, लाइट बट टाइट, ठीक है, मेरू ये फोकस कर लेना। और जो टीचर क्वालिटी है उसके ऊपर भी फोकस किया गया है कि टीचर की जो गुणवत्ता है वो अच्छी क्वालिटी की हो, और जो कॉलेज के अंदर प्रोफेसर वगैरह बनेंगे वो पीएचडी के थ्रू ही बनेंगे, एमफिल को हटा दिया गया है। वहीं पे मल्टी डिसिप्लिनरी जो डिग्री है वो इम्पोर्टेंट है, ये 4 साल की कर दी गई है। वहीं पे अब आपकी कोई भी साल जो है वो ख़राब नहीं होगी, आपको सर्टिफिकेट मिलेगा या डिप्लोमा मिलेगा या फिर आपको बैचलर डिग्री वगैरह मिलेगी। ये अपना जो है स्ट्रक्चर है वो इस प्रकार से है। इसके अलावा दोस्तों यानी कि गवर्नमेंट बोल रही है कि जो अपने इंस्टीट्यूशन है जो पुराने टाइम पे थे उन्हीं के अकॉर्डिंग जो है वो फ्यूचर के इंस्टीट्यूशन डेवलप हो, और इसका जो टारगेट रखा गया है दोस्तों वो 2030 तक जो है इस NEP को जो है वो लागू करना रहेगा। कई स्टेटों ने इसको अडॉप्ट कर लिया है और कई स्टेट जो है अभी अडॉप्ट कर रहे हैं इसको, ठीक है। यदि इससे संबंधित आपको किसी प्रकार की दिक्कत है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हो। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।